राश्ची राजधानी दिल्ली समयत पूरे उत्तर भारत में भीशन गर्मी पड़ रही है। लोगों का दिन के समय घर से बाहर निकलना मुश्किन हो गया है। मौसम विभाग ने बताया कि उत्तर भारत के अगले 24 घंटे में हीट वेव से लेकर गंभीर हीट वेव वालिस्तिती बरकरा रहने वाली है। इसके बाद हीट वेव धीरे धीरे गायब होगी। इसके पीछे वजए एक वेस्टर्न डिस्टरवेंस का उत्तर पश्चमी भारत की ओर आना है। इसके बाद ही राहत मिलने की उमीद है। वहीं इस बीच मौसम विभाग ने यह भी बताया कि सब हिमाले पश्चिमी बंगाल, असम, मेखाले में अगले दो दिनों तक भारी से बहुत भारी बारिश होने जारी ही है। ऐसे में पूर्वोतर भारत के रहने वाले लोगों को भारी बारिश से साब्धान होने की जरूरत है। पिछले 24 खंटे की मौसम की बात करें तो पंचाब, हरियाना, चंदीगर, दिल्ली, उत्तरप्रदेश, हिमाचन प्रदेश, उत्राखंड, बिहार, उत्री, मध्यप्रदेश, ओडीसा, जारखंड, उत्तरपर्चिमी, राजिस्थान, उत्तरपर्चिमी, मध्यप्रदेश और जम्मू डिवीजन में हीट वेव की स्थिती देखी गई है, वहीं पंचाब, हरियाना, चंदीगर, दिल्ली, उत्तरप्रदेश, बिहार, राजिस्थान में राग के सववे भी काफी गद्नी रहेगी उत्तर भारत में ज्यादतर जगह अधिक्तम तापमान 44-46 डिग्री सल्सियस के बीच रहा, जो की औस्तर से 5-8 डिग्री सल्सियस अधिक है अगले 3-4 दिनों के दोरान महराश्चे, च्छतिसगर, ओडिसा, तटिया अंदरप्रदेश और उत्तर पष्चिमी बंगाल की खाड़ी के कुछ और हिस्सों, पष्चिमी बंगाल और गंगा के मैदानी इलाकों के कुछ हिस्सों, उप हिमाले पष्चिमी बंगाल के सेश ह और बिहार और जारखंड के कुछ हिस्सों में दक्षिन पष्चिमी मानसून के आगे बढ़ने के लिए स्थितियां अनुपूल हैं, यानि कि इन राज्यों में मानसून की एंट्री जल्द ही होने जा रही है, मौसम विबाग के अनुसार अनुनाचल प्रदेश, असम, खाल्या, नागालेंड, मनिपूर, मिजोरम, त्रिपुरा, सब हिमालियोई पष्चिमी बंगाल में अगले पांच दिनों तक हलकी से मध्यम बारिश हो गी और अंधर प्रदेश में तूफान का भी अलड़ जारी किया गया है, वहीं गंगिये पष्चिमी बंगाल, बिहार जारकंड, ओडिसा में भी अगले पांच दिनों तक हलकी से मध्यम बारिश होने जा रही है, उत्रधारत की बात करें तो जमुकश्मीर, लग्दाफ, हिमाचर प्रदेश, उत्राखंड में 18-22 जून, हर्याना, पंजाब, दिल्ली, चंडिगर, उत्रप्रदेश, राजिस्